हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं बायोलॉजी का Part-14, ठीक है, जो कि आपके आने वाले एग्जामी परीक्षा के लिए बेहद ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक कर दीजिए, ठीक है बच्चों। तो चलिए हम लोग आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए बताइए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? आपके ऑप्शन है सूर्य का प्रकाश या क्लोरोफिल या कार्बन डाइऑक्साइड या ये सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है, सभी आवश्यक है। आगे चलते हैं, बताइए पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? आपके ऑप्शन है जीवाणु है या फिर फफूंद या प्रोटोजोआ या विषाणु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फफूंद, ठीक है। पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक फफूंद है। अब बताइए अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? नारियल, नारंगी या फिर सेब या अंगूर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेब, ठीक है। अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है। अब बताइए प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? आपके ऑप्शन है खुराना ने या मिलर ने या डार्विन ने या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा खुराना, ठीक है। खुराना ने सर्वप्रथम किया था, ये भारत के ही थे। आगे चलिए बताइए, कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? हैदराबाद में या मुंबई या कोलकाता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान का केंद्र हैदराबाद में है। अब बताइए भोजन का अनिवार्य अवयव है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज या ये सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट भोजन का अनिवार्य अवयव है, ठीक है। एंजाइम मूल रूप से क्या होता है? लिपिड, अम्ल, कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन। तो एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन होता है, ठीक है। अब बताइए मानव शरीर विटामिन ए संचित रहता है? आपके ऑप्शन है यकृत या तिल्ली या उदर या आमाशय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यकृत, ठीक है।
अब बताइए, विटामिन डी के उत्सर, विटामिन डी के सर्जन में निम्न में से कौन पाया जाता है? फ्लोरिक अम्ल, यहाँ पे उत्सर्जन रहना चाहिए, ठीक है, तो मिस्टेक हो गया है। तो बताइए क्या पाया जाता है विटामिन डी के उत्सर्जन में? आपके फ्लोरिक अम्ल या कैल्सीफेरॉल या रेटिनॉल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कैल्सीफेरॉल, ठीक है। अब बताइए, निम्न इनमें से वसा कौन विलेय नहीं होता? इनमें से वसा कौन विलय नहीं होता? विटामिन ए या विटामिन बी या विटामिन सी या विटामिन डी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विटामिन बी विलय नहीं होता, ठीक है। बताइए, पीत ज्वार संचारित किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए एनोफेलीज द्वारा या मक्खी द्वारा या एडीज द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एडीज द्वारा, ठीक है, पीत ज्वर संचारित होता है। अब बताइए, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? दस या बारह, चौदह या सोलह? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारह, ठीक है। अब बताइए, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? आपके ऑप्शन है ट्रिप्सिन या पेप्सिन या टायलिन या गैस्ट्रिन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गैस्ट्रिन, ठीक है। गैस्ट्रिन एक पाचन एंजाइम नहीं है, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है। अब चलिए बताइए, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? पिक्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल। इसका सही आंसर हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। इसी की मानव पेट में उपस्थिति रहती है, तभी खाना वाना पचता है, ठीक है। अब बताइए, सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? घटता है, पहले जैसा रहता है, बढ़ता है या पहले घटता फिर बढ़ता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा घटता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन में होता है लोहा, तांबा, जस्ता, मैग्नीज, तो ये सभी को मालूम होगा लोहा होता है। मनुष्य के शरीर को सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी है। मनुष्य के शरीर का यहाँ को लिख दिया है, ठीक है। सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी है, आपके ऑप्शन है अंगुली है या पाँव या जबड़ा या कलाई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जबड़ा, ठीक है। जबड़ा मनुष्य के शरीर का सबसे शक्तिशाली पेशी है, ठीक है। अब बताइए, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? आपका ऑप्शन है यकृत, सॉरी हृदय, यकृत, मस्तिष्क या चमड़ा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चमड़ा, ठीक है, सबसे बड़ा अंग है।
अब बताइए, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तेरह पचास या बारह तीस या ग्यारह सौ या पंद्रह सौ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह सौ पचास, ठीक है, ग्राम का लगभग होता है मानव का मस्तिष्क। अब बताइए, समान व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसत दर होती है? बयासी, बानवे, बहत्तर, नब्बे। तो मुझे तो नहीं लगता ये किसी को ना आता हो क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहत्तर, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों। अगर आपको क्वेश्चन अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and share, okay. तो चलिए रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।